क्या ये एलियन्स होते हैं? क्या कभी धर्ती पर ऐसी एडवांस सिविलाजेशन थी जो की अपने समय से बहुत आगे थी? इस तरह के कई सवाल मन में आने लगते हैं दोस्तों जब आप CIA के प्रॉच्रेक्ट मैगनेट के बारे में सुनते हैं जी हाँ, जिसका एक कोना सहारा डेजर्ट में मिले एक अजीब से स्ट्रक्चर से जा कर चुड़ता है जिसके बारे में आज भी हमें सब कुछ नहीं पता तो CIA सहारा डेजर्ट में क्या चिपा रहा है? और क्या ये किसी बड़े रहसे से परदा उठाता है? आई जानने की कोशिश करते हैं, हम आज के स्ट्रक्चर के हम बात कर रहे हैं, उस रीशार्ट स्ट्रक्चर कहें पर हैं और सहारा डेजर्ट में ये एक 40 किलोमीटर के डायमेटर वाला बड़ा सा निशान है इसके बारे में अजीब सी बात ये है, कि ये रिंक्स की फॉर्म में है उनने सो पैजट में जब नासा अपने जेमिनी फोर्स बेस मिशन को अंजाम दी रहा था जिसमें पहली बार कोई अमारेगन एस्ट्रोनोट आउटर स्पेस में जाने वाला था तब स्पेस से पहली बार इस इलाके को आइणिफाय किया गया था जो कुछ कुछ जुपीटर के रेड स्पॉर्ट की तरह दिखाई देता था और तभी से यहाँ पर CIA जैसी एजनसीज ने अपनी रीसर्ट शिरू कर दी इस स्पॉर्ट के बारे में कई तरह की थियोरीज हैं कुछ कहते हैं कि यह इलाका नाचुरल ही बन गया था इसलिए इसके बारे में जादा बात करने की ज़रूरत नहीं है तो एक दूसरा गुरूप है जो मानता है कि हजारों साल पहले कोई एस्टरॉइड धर्ती से तकराया होगा जिस वजह से यह स्पॉर्ट बन गया इसके रिंक्स को देखकर एक दीसरी चीज यह भी प्रपोस की गई थी कि इस जगा पर हजारों साल पहले एक वालकाना हुआ करता था जो धीरे धीरे फर समय के साथ शांत हो गया और धर्ती के नीचे धस्ता रहा लेकिन परिशानी यह है कि इसके रॉक्स को जब स्टडी किया गया तो उसमें एक भी वालकानिक रॉक नहीं मिला ये तीनों ही थियोरीज अपनी अपनी जगा सही लगती है लेकिन ये एक important detail को miss कर देती है जो कि ये है कि आज से 5000 साल पहले सहरा desert कोई रेगिस्तान था ही नहीं बलकि ये पानी से बरा हुआ था सहरा desert का पानी के बीच हो रहा एक scientific fact है जोस पर किसी को भी शक नहीं है इसलिए सवाल और भी घहरा जाता है कि आखिर यहां ऐसा क्या था जिसने इस ring वाले pattern को जनम दिया जोसने एक अलग solution जो इसके लिए कुछ लोग propose करते हैं वो ये भी है कि शायद यहां पर कभी Atlantis हुआ करते थे अगर आपको नहीं बता तो ये माना जाता है कि Atlantis नाम का यहां पर एक शहर हुआ करता था जो कि एक आइलेंड पर बसा था और उसका रिजाइन भी इसी तरह के रिंक्स का था और यह रिंक्स आपस में एक कैनाल के थू कनेक्केट रहती थी Atlantis की बारे में मानने था यह भी है कि यहां पर डैमी गॉड्स रहा करते थे और यह अपने समय से बहुत आगे का शहर था जी हां, Atlantis की काहनी में होता यह है कि जब यहां के लोगों के अंदर जादा लाला चा जाता है तो वो दूसरे राजियों पर हमला करना शुरू कर देते हैं और इसी तरह वो ग्रीस के एथेंस तक पहुंच जाते हैं यहां Atlantis और एथेंस के सभ्यवा के बीच भीशन योध होता है जिसमें एथेंस जीच जाता है और Atlantis के लोगों को अपने शहर वापस जाना पड़ता है लेकिन उनके लालच के कारण भगवार उनसे इतने नारास होते हैं कि वो बड़ी बड़ी सुनावी लहरें Atlantis में भीज कर उसे डुबा देते हैं और इस तरह ये शहर हमेशा हमेशा के लिए समंदर के नीचे गायब हो जाता है दोस्तों Atlantis की कहानी हमें अलग-अलग civilization से भी मिलती है और खुद भारत की वाप करें तो यहां पर भी श्री कृशन के दौरका शहर का सिक्र है लेकिन ये कहानी दौरका की कहानी से अभी के लिए तो अलग मालूम होती है हमें Atlantis का सबूत सबसे पहले ग्रीक फिलोसिफर प्लेटो जिसे भारत में अफलतून भी खहते हैं उसकी राइटिंग्स में मिलता है डेटो के मुदाविक Atlantis की कहानी लोग भूल चुके थे लेकिन फिर एक Egyptian प्रीस्ट ये कहानी एक American poet सोलोन को बदाता है वो प्रीस्ट ये सब इसलिए बता रहा था क्योंकि ग्रीक लोगों वो लगता था कि उनकी सब्वेदा सबसे महान है तब ये प्रीस्ट उन्हें बताता है कि वो महान होने का दावा तब तक नहीं कर सकते जब तक उन्हें अपने असलिय इतिहास कहीं ना पता हो खेर सोलोन के बाद ये नॉलेज एजिप्ट से क्रीस आ जाती है और वो ये बाद प्रीटियास नाम के एक दूसरे फिलोसिफर को बताता है इसके कुछ जनरेशन सबाद प्रेटो जोकी प्रीटियास का नाती या ग्रैंट सन था वो ये सब अपनी ट्रेटियस टेमियोस नाम के किताब में लिखतेता है प्रेटो ने इस जगह की डिस्क्रिप्शन भी दी है जिसमें वो कहता है कि ये शहर रिंक्स की शेप में है और इसके बीचों बीच एक मंदिर है जोकी शहर का सबसे इंपॉर्टेंट एरिया है प्लेटो के मताबिक यहाँ पर लोग अपने खाने बीने का समान पूरी तरखा फुद प्रेड्यूस करते थे और यहाँ पर काफी वाइड लाइफ थी जिसमें हाती भी शामिल थे जी यहाँ वो लिखते हैं कि अपने पीक पर इस सिविलाइजेशन ने एजिप्ट और इटली तक के इलाके में अपना राज चमा लिया था प्लेटो के मताबिक यह शहर 11,000 साल पहले एक्सिस्ट करता था जोकि आज की करन्ट साइंस के हिसाब से काफे फिट बैटता है पहले भी है कि रिशार्ट स्रक्चर के पास काफी सारे नमक के रेमनेंट्स पाए गए हैं तो दरशादे हैं कि जरूर आज से 12,000 साल पहले यहां पर समुदर का पानी रहा होगा क्योंकि जिन फॉसिल्स की हमने बात की है उसमें फिश, टॉर्टल्स, क्रॉकोडाइल्स और यहां तो एक ही वेल्स के फॉसिल्स भी हम पाते हैं यह कोई इत्यफाक नहीं हो सकता क्योंकि अट्लांटिस आज की समय के मौरिटेनिया में है यह बात तो हमने 1965 के बाद सोचनी शुरू की है लेकिन वहां की हिस्ट्री इससे माच करती है इसके साथ-साथ प्लेटो ने यह क्लेम किया था कि अट्लांटिस में काफी मातरा में लोहा, सोना और तामबा पाया जाता है और अगर हम मौरिटेनिया के एक्सपोर्ट्स को देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि ये तीनों ही मेटल्स हमें वहाँ भारी मात्रा में मिलते हैं और इसके साथ साथ साइंटिस्ट इस बात से भी अगरी करते हैं कि कई साल पहले एक बड़ा फ्लर्ट अमारिका में आया था विसे एटलांटिस के होने के और भी कई सबून है दोस्तों जैसे कि ग्रीक फिलोसिफर हेरोडोटिस ने 430 बीसी में एक मैप बनाया था जिसे आज रिशर्ट स्ट्रक्चर वाली जगह बोना सिर्फ पानी से भरी होई है बलकि बहां पर क्लियरली इस जगह का नाम अटलांटिस दिया गया है लेकिन इसके बाद में बता चला था कि हिरोडोटिस ने कोई मैपस बनाय ही नहीं थे बलकि ये मैपस उसके मरने के बाद बनाय गए थे एक फिर भी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि 1965 से पहले के मैपस में कैसे कोई इस इलाके को अटलांटिस बोल सकता है वो भी तब जब साइन्स इतनी एडवांस भी नहीं थी कि लोग सिर्फ अंदाजा लगा कर बता सकते हैं कि ये जगा का भी पानी के नीचे हुआ करती थी पॉंबोनियस मेरा जो कि 2000 साल पहले एक रोमन जियोग्राफिकर हुआ करता था यहां उसने भी अपने मैप्स में अटलांटिस को जगा दी है और एक शहर की तरहा उसे दर्शाया है और ये जगा भी सहरा डेसर्ट के वेस्टर्ण पार्ट में ही है वहीं आज ये रिशर्ट स्ट्रक्चर खड़ा है तो ये बात तो तरह है दोस्तों कि इस जगा के बारे में पहले के लोगों को मालूम था और यहां पर कोई ना कोई रहता जरूर था किसी के यहां मौझूद होने का सबूत हम इस बात से भी पता चलता है कि खुदाई के वक्त यहां पर एक बार सारे तीर, भाले और शिप्स के टुकड़े भी मिलते हैं एजिप्ट के पिरामिड्स को लेकर भी एक बहुत बड़ी मिस्ट्री है दोस्तों जो ये है कि उन्हें आंकर इंसानों ने कैसे बनाया होगा जब एक ही पत्थर का वसन कई हजार टन है और इन सभी पत्थरों को सौ से दोसो मील दूर से लाना पड़ता था क्योंकि जो जगा पर पिरामिड्स हैं वहां पर ये मटेरियल अवलेवल नहीं थे कुछ लोग कहते हैं ये पिरामिड्स तब बनाय गए थे जब अट्लांटेस के लोगों ने एजिप्ट पर कबजा कर लिया था और उसे अपनी कॉरोनी बना लिया था इसी समय इन भवे इमारतों का निर्माण किया गया जिसे आज तक वैज्ञानिक समझने की कोशिश कर रही है ये पूरी तरह मुम्किन है कि अट्लांटेस की कहारी शायद आगे जाकर कुछ और ही न निकले लेगन इस समय जोतने सबूत उनके पक्ष में है दोस्तों उससे तो हमें यह लगता है कि अगर यहाँ पर थोड़ी और रिसर्च की जाए तो कुछ बड़ा निकल सकता है रिशर्च स्रक्चर पर रिशर्च करने के लिए आपका अट्लांटेस पर विश्वास करना भी सरूरी है क्योंकि साइन्स विश्वास पर नहीं चल सकती वहाँ पर की गई रिशर्च भी पब्लीकली सब के लिए अवेलिवल होनी चाहिए CIA ने जो दो साल पहले इस इलागे पर रिपोर्ट रिलीज की थी उसके कई हिस्सों को सेंसर कर दिया गया था जिस वज़ा से यहां सच मुझ क्या हुआ था कोई नहीं जानता तो आपको क्या लगता है कि क्या अट्लांटेस ऐसे शेहर असल में हो सकता है या आपको लगता है कि इसके पीछे कोई और ही बात है आपकी जो भी राय है हमें कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं उम्मीद है कि आपको आज के इस वीडियो में काफे कुछ नया मिला होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जाने से पहरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूले